हलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने नोकिया जी फोर्टी टू एंडुट वाइल फोन में आप कभी भी किसी को कॉल करते हैं तो कॉल करने पर आपके फोन की जो डिस्प्ले आई या ओफ हो जाती है बार बार तो इस प्रॉल्म को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला उंतर चलिए आप ये वीडियो को हमें स्टार्ट कर लेते हैं देंगें दोस्तों कभी भी अगर आपके फोन में पर डिस्प्ले आओ फो जाती है फोन की तो इस प्रॉल्म को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन को रिस्टार्ट करना है ठीक है कि हमारे mobile phone के android system में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है देखिए दोस्तों कमी क्या हो सकती देखिए हमारा mobile phone जो है वो hang करता है call करने पर display off हो जाती है ऐसी बहुत सारी android system की कमिया जो है वो solve हो जाती है mobile phone को restart करने से ठीक है अब दोस्तों इसके बाद इस page में आपको ये जो circle के अंदर i button बना हुआ दिखाई दे रहा है इसे आपको tap करना है ठीक है आपका ये वाला page open होगा इस page में आपको नीचे की side ये storage and catch का option tap करना है ठीक है अब इसके अगले page में आपको दो option मिलते है एक तो clear storage का दूसरा clear catch का आपको पहले clear catch पर tap करन है तो आपका ये delete app data का page आएगा इसमें आपको ये ok का button tap करना है आपका ये नीचे की side ये user data और ये catch है इनके सामने वाला दोनों data आपका zero हो जाएगा ठीक है इस तरीके से आपको जो अपने mobile phone का calling का app है इसे आपको reset कर देना है जिससे आपकी जो call करने पर display off हो जाती है आपकी solve हो जाएगी ठीक है अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला process ये करना है कि आपको जो है ना अपने mobile phone का software एक बार चेक करना है कि वो updated है या नहीं है दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे phone का software का update आता है हम उसे update नहीं करते है या फिर update आता है तो हमे बार इसके बाद आपको mobile phone का setting page उपन करना है setting page उपन करेंगी तो इसमें आपको सबसे नीचे की साइडर system पर आपको टैब करना है तो उससे आपको tap कर देना है इससे आपके phone का software जो वो update हो जाएगा और आपकी call करने पर डिस्पले आफ हो जातीए प्रॉलोम आपकी solve हो अब यहां पर दोस्तों आपको आखरी प्रोसेस करना यह है कि आपको अपने मुवाइल फोन को रिसेट कर देना है ठीक है देगे दोस्तों आपको अपने फोन को रिसेट तभी करना है जब मेरे बताय हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फोन reset पर टैप करना है आपका phone reset हो जाएगा और आपकी जो call करने बें display off हो जाती है problem आपकी solve हो जाएगी लेकिन आपको phone reset करने से पहले दो बाते ध्यान रखनी है पहली बात या ध्यान रखनी है आपके phone में remember data आपकी से दूसरे phone solve हो जाएगी अगर मेरे बताए हुए सारे process यूज़ करने के बाद भी आपकी problem solve नहीं होती तो आपको करने क्या है देखिए आपके mobile phone का जो service center होगा वहाँ पर आपको चले जाना है अपना phone वहाँ पर दिखा देना है ऐसा मैं इसलिए क्या रहा हूं देखिए हो सकते हैं आपके mobile phone के hardware के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वज़े से ये problem आ रही है क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने वी solution आपको है अगर mobile phone के software की किसी कमी की वज़े से ये problem आ रही है तो मेरे बताय हुए तरीकों से आपकी problem हो जाएगी otherwise आपको अपने phone के service center जाना ही पड़ेगा